नमस्कार भक्तों, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर तहे दिल से स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए आमलकी एकादशी व्रत कथा। कथा सुनने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आमलकी एकादशी व्रत फागुन शुक्ल पक्ष की एकादशी को किया जाता है। आंवले के वृक्ष में भगवान श्री हरि विष्णु का निवास होने के कारण इसका पूजन किया जाता है। हमें आमलकी एकादशी व्रत के दिन आंवले के वृक्ष की पूजा अवश्य करनी चाहिए। आमलकी एकादशी व्रत कथा। प्राचीन काल में भारत देश में चित्रसेन नामक राजा राज्य करते थे। उनके राज्य में एकादशी व्रत का बहुत महत्व था। समस्त लोग एकादशी व्रत को किया करते थे। एक दिन वह राजा जंगल में शिकार खेलते खेलते काफ़ी दूर निकल गए। तभी कुछ जंगली जातियों ने उन्हें आकर घेर लिया। मलेच्छों ने राजा के ऊपर अस्त्र शस्त्रों का कठिन प्रहार किया, मगर उन्हें कोई कष्ट न हुआ। यह देखकर वह सभी आश्चर्यचकित रह गए। जब उन जंगली जातियों की संख्या देखते ही देखते बहुत बढ़ गई तो राजा संज्ञाहीन होकर पृथ्वी पर धाराशाही हो गए। उसी समय उनके शरीर से एक दिव्य शक्ति प्रकट हुई जो उन समस्त राक्षसों को मारकर अदृश्य हो गई। जब राजा की चेतना लौटी तो उन्होंने देखा कि समस्त मलेच्छ मरे पड़े हैं। अब वे इस उधेड़बुन में पड़ गए कि इन्हें किसने मारा। तभी आकाशवाणी से यह सुनाई पड़ा, हे राजन, ये समस्त आक्रामक तुम्हारे पिछले जन्म की आमल एकादशी के व्रत के प्रभाव से मर गए हैं। यह सुनकर राजा बहुत प्रसन्न हुआ तथा समस्त राज्य में इस एकादशी के महात्म्य को कह सुनाया। मलेच्छों के विनाश से समस्त प्रजा सुख चैन की बंसी बजाने लगी। इसलिए हे भक्तों, हमें एकादशी का व्रत अवश्य करना चाहिए और एकादशी का व्रत करके हमें भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा अवश्य प्राप्त करनी चाहिए। जय श्री हरि विष्णु भगवान।